नमश्कार आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारशे चैनल नोलज वितहरशी तिमें जैसे कि आप सभी को पता है कि हर्याना विदेला शिक्षा बोर्ड ने जो है वो एस्टेट यानी हर्याना शिक्षक पातरता प्रिक्षा 2022 का जो है वो ओफिशल नोटिविकेशन जारी कर दि बढ़ेंगे और इस बार क्या कुछ फीश रहेगी कि इस बार फैटर निया फीश में किसी परकार का चेंज हुआ है क्या कुछ है तो मैं आपने जो हुआ सब करें इसे व्यूद्ध कैसे करें मांतरे पचास दिनों में 90 माक्स ऐसे लेकी हैं उसे मैंने सारा कुछ डीटेयल से explain क्या हुआ है अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखिया है तो उस वीडियो का लिंक मैं जो हो डिस्क्रिप्शन बोक्स में डाल दूँगा तो आप वो वीडियो भी जरूर जो हो चाउट कर ले उससे आपको काफी जादा preparation में help मिलेगी चलिए हम सीधा जो हो notification के और चलते हैं तो मैं आपको फीस बता देता हूँ सबसे पहले फीस क्या है तो जो schedule cast और जो physical handicap student है हरियाना के उनकी जो फीस 500 रुपे है एक लेवल की बाकी जितने भी all category के student से है चाहे वो general हो और VC हो सबकी जो फीस वो 1000 रुपे है हंजी अगर दो लेवल के लिए apply करते हैं तो schedule cast और physical handicap student की फीस जो हो 900 रुपे रहेगी और बाकी सब की फीस 1800 रुपे है और अगर तीनों लेवल PGT, TGT, PRT तीनों के लिए apply करते हैं तो schedule cast और physical handicap student की फीस जो हो 1200 रुपे और सब बाकी अधर category जितनी भी है उनकी फीस 2400 रुपे रहेगी और schedule cast और physical handicap अगर हरियान domicile का है तब ही जो होई छूट मानने होगी वरना गर वो दूसरे state का है तो उसकी फीस जनरल category के तहत ही 1000 रुपे और 1800 और 2400 रुपे रहेगी तो only जो हरियाना के schedule cast और physical handicap student है उनके लिए जो हो ये छूट applicable है तो अब मैं बात करता हूँ कि timeline की कब जो है वो form भरने start होंगे कब admit card आएंगे तो मैं आपको पता देता हूँ कि आज से 17 सितंबर 2022 है हाँ जी आज से जो हो आपके form भरने शुरू हो जाएंगे form जैसे ही निकलेंगे तो मैं आपको कैसे form भरना है फोन से तो मैं वो भी वीडियो डाल दूँगा आप form भरने में किसी परगार की जल्दी ना करें कभी आपको जो है वो कोई mistake हो जाए आप पहले एक बार वीडियो वोच कर लें अच्छे से और आपने डोकुमेंट्स इतने रेडी कर लें क्योंकि 27 सितंबर जो हो last data भी 10 दिन है form भरने के तो आप शान्ती से ठीक तरीके से form भरना आपको जो हो कोई भी mistake हो जाती तो मैं अब आपको टाइम लाइन पता चल गई होगी 17 से 27 सितंबर तक जो हो form भरे जाएंगे और 28 से 30 सितंबर तक collection window कुलेगी हंजी 2 नवंबर को 2 नवंबर को जो हो आपके admit card जारी कर दिये जाएंगे हंजी 10 दिन पहले और प्रिक्षा आपकी 12 और 13 नवंबर शनिवार और Sunday को जो हो आपकी प्रिक्षा योजित करवाई जाएगी जैसे कि आपको पताई कि हर बार ऐसी होता है Saturday और Sunday को आपके exam conduct करवाई जाता है तो अब आप यहां पर देख सकते हैं कि आगे जो है वो यह पूरी booklet है और इसमें जो है वो सारा कुछ details explained किया हुआ है मैं आपको बता देता हूँ कि सबसे पहले आपको कितने marks चाहिए पास होने के लिए तो पास होने के लिए जो है वो अगर schedule class और physical handicap student है हरियाना का तो उसको 82 marks चाहिए हंजी उसको 82 marks चाहिए और बाकि उस सभी category के बच्चों को 90 marks चाहिए हंजी बाकि सभी category के बच्चों को 90 marks चाहिए और जो schedule class और physical handicap student उसको 82 marks जो है वो pass होने के लिए चाहिए अब मैं बात करूँ तो जो paper pattern की है paper pattern से हैं आपका वैसे यह TGT PGT के लिए जो हर साल होता है 30 number की pedology, 15 number की English, 15 number की Hindi, 10 number का math, 10 number की GK, 10 number की reasoning और 60 marks जो हो आपके subject के हां जी वही same pattern है, pattern pattern में जो हो किसी परकार का बदलाव नहीं किया गया है, syllabus भी जो हो पिछली बार की तरह ही दिया गया है तो और बख की आपका instructions भी वही हैं कि इस बार भी photo जो हो white background में होनी चाहिए और जो हो left hand impression तो आपको जो हो यह लगबग सारा पता ही होगा फिर भी जो अभी तो इसमें यही दिया गया है और form में शायद अलग भी हो सकते instructions तो जब form आएंगे निकलेंगे तब ही पता लगेगा कि किस size में photo और किस size में जो हो कौन से background में photo होनी चाहिए तो वो भी जब form आएंगे तो मैं आपको बता दूँगा कि किस प्रकार से आपको photo और impression और signature आपको adjust करने अपने phone से ही जो हो आप इसको click करके जो हो अपने phone से ही आप size में change भी कर सकते हैं बाकी जो हो examination center की बात करें तो आपको पहले की तरह home district में ही आएगा कोशी यही र पता दिया है आपको eligibility तो सारों को पता ही होगी अगर फिर भी आपको किसी परकार का doubt है तो आप मेरे को बेजी जब कमेंट बोक्स में लिख सकते हैं मैं आपका reply करने की पूरी-पूरी कोशिश करूँगा और बाकि आप जो हो यह official notification भी जाहो देख सकते हैं तो अगर पूरी जाहो वह सारी बात का बता लग सके धन्यवाद